Hello students, welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है। जल्दी से ही सभी सेशन से जुड़ जाएगा, साथ ही सेशन को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। सो आज के सेशन की बात कर लेते हैं। आज है आप लोगों का वीकली रिवीजन का डे, जिसमें कि हम लोग यहाँ पर वीकली रिवीजन करते हैं, जिससे कि जो current affairs के क्वेश्चंस हम लोग कवर कर चुके हैं तो उनका एक कॉम्बो के रूप में आप लोगों का रिवीजन रहेगा। साथ ही इसे एक टेस्ट के रूप में भी आप लोग लेकर के चलिएगा, ठीक है। बाकी मंडे टू सैटरडे आप लोगों की सुबह सात बजे की जो अपनी क्लास होती है, इसमें हम लोग अपने थियोरी वाइज जो कि है अपने current affairs को यहाँ पर कवर करते हुए चल लेते हैं और संडे को कम्प्लीटली आप लोगों का जो कि रिवीजन है वह यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। बाकी मंथ के लास्ट में भी अब मैं आप लोगों को पूरे मंथ के करंट अफेयर के रिवीजन का भी एक सेशन यहाँ पर रखा करूँगी, ठीक है। तो सभी सेशन से जुड़ गए हैं, ओके। सभी के सभी क्लास को भी लाइक कर दीजिएगा और जो क्लास में नहीं आते हैं उनको भी बुलाने का दायित्व उठाया किया करो, ठीक है। चलिए अब आप सभी यहाँ पर आंसर करना शुरू करेंगे। सो टाइमर के साथ ही हम लोगों को क्वेश्चंस रखने हैं, इससे आप लोग देख पाएंगे कि कितने समय में आप लोग जो हैं क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर कर पा रहे हैं। चलिए, सो क्वेश्चन है इसमें आप लोगों के पास पंद्रह मिनट का पंद्रह सेकंड का, मिनट का नहीं, पंद्रह सेकंड का आपके पास समय है, आप लोगों को आंसर करना है क्वेश्चन में क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर बनेगा। चलिए बताएंगे सभी के सभी क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर बन जाएगा। चलिए बीस सेकंड का समय मिल गया आप लोगों को। हजारीबाग में केंद्रित अक्षय पात्र रसोई का जो उद्घाटन है यह किसके द्वारा किया गया है? हजारीबाग यानी कि यह झारखंड राज्य की बात कर रहे हैं। किसके बारे में कि भाई यह झारखंड राज्य की बात कर रहे हैं और झारखंड राज्य की बात करें सो यहाँ के जो कि गवर्नर है कौन? सीपी राधाकृष्णन। हेमंत सोरेन यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री हैं एंड सीपी राधाकृष्णन जो कि है यह यहाँ पर गवर्नर है। तो इनके द्वारा इस अक्षय पात्र रसोई का उद्घाटन यहाँ पर किया गया है, ठीक है। आगे आ जाते हैं द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में। इसमें आप सभी आंसर करके यहाँ पे बताएंगे क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर रहेगा। इस क्वेश्चन के लिए मैं आप लोगों को 20 सेकंड का समय दे देती हूँ, क्योंकि आप लोग पढ़ करके आंसर करेंगे तो थोड़ा सा टाइम आप लोगों को यहाँ पर लगेगा। आंसर की कर दिए करिएगा सभी के सभी कि क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर बनेगा।
चलिए क्वेश्चन है कि भारत ने फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का सीओएफआई उप समिति में पहला जो कि उपाध्यक्ष पद हासिल किया है। तो भारत को कैप्चर फिशरीज में एफएओ के रूप में आपको यहाँ पर बताना है कि भाई यहाँ पर जो कि मत्स्य पालन ब्यूरो है, है ना, फिशरीज ब्यूरो है, तो इसमें कि कितने समय यहाँ पर शामिल हुए यहाँ पर हो गए हैं। इस बार भारत को पहली बार उपाध्यक्ष का पद यहाँ पर मिला है और इसमें याद रखिएगा कि इसमें भारत को शामिल हुए यहाँ पर 57 इयर्स यहाँ पर हो चुके हैं। कितने, कितना समय हो चुका है? तो भारत को इसमें 57 इयर्स जो कि है यहाँ पर हो चुके हैं। ये बात आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है। बाकी एफएओ की बात कर लेते हैं तो यह फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है। सीओएफ की बात कर लेते हैं, इट मीन्स क्या हो जाएगा, कमेटी ऑफ क्या हो जाएगा, कमेटी सॉरी ऑन फिशरीज, इसकी फुल फॉर्म है। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में, ये आप लोगों को आंसर करना है और 15 सेकंड का टाइम आप लोगों के पास है इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए। चलिए आंसर कीजिएगा सभी क्वेश्चन में, क्या आप लोगों का आंसर भाई यहाँ पर हमारा बनेगा, बताएंगे। चलिए तो क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 के लिए कितने बच्चों का चयन किया गया है? तो इसमें याद रखिएगा कि यह 19 बच्चों का चयन किया गया है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, जो कि बच्चों को आर्ट के फील्ड में, ब्रेवरी के फील्ड में यह पुरस्कार यहाँ पर दिए जाते हैं। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं द नेक्स्ट, यहाँ पर भी बताएंगे क्या आंसर रहेगा। 15 सेकंड का समय है आपके पास क्वेश्चन में आंसर करने के लिए। चलिए बताएंगे भाई क्या आप लोगों का आंसर जो की है यहाँ पर रहेगा क्वेश्चन में। चलिए कीजिएगा सभी के सभी आंसर करके, और लास्ट में आप लोगों को स्कोर बताना है, मैं ऑफलाइन सभी का स्कोर चेक कर लूंगी, ठीक है। और जिनका स्कोर अच्छा रहेगा, वैसे मैं कमेंट्स भी देख लूंगी, तो जिनका स्कोर अच्छा रहेगा बाकी उनको लाइक मिल जाएगा। चलिए सो यहाँ पे देखते हैं फोर्टी सेवन्थवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुरस्कार मेले का थीम देश कौन सा यहाँ पर रहा था? सो यह यूनाइटेड किंगडम रहा था। फोर्टी सेवन्थ नंबर के इंटरनेशनल कोलकाता पुस्तक मेले का जो कि आयोजन है कोलकाता में किया गया था, जिसका इनॉग्रेशन ममता बनर्जी जो कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं इनके द्वारा किया गया था। आगे आते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे अगले क्वेश्चन में बताएंगे क्या आपका आंसर यहाँ पर बनेगा। पंद्रह सेकंड का टाइम है आपके पास क्वेश्चन में आंसर करने का। मुझे लगता है इजीली आप इस लोग इस क्वेश्चन में आंसर यहाँ पर कर पाएंगे। चलिए बिल्कुल, चलिए। सो क्या हो जाएगा यहाँ पर? यह है अयोध्या। सबसे बड़े दीपक की बात करेंगे तो कहाँ पर? अयोध्या में। सबसे बड़ा ताला भी अयोध्या मंदिर को समर्पित किया गया है, सबसे बड़ा लड्डू भी अयोध्या मंदिर को समर्पित किया गया है। यहाँ पर देखिएगा अभी हाल ही में 22 जनवरी को ही रामलला की जन्मभूमि पर इनके लिए मंदिर जो कि बनाया गया है लास्ट 500 इयर्स के बाद में, तो 22 जनवरी को इसका इनोग्रेशन किया गया है और यहाँ पर सबसे बड़ा दीपक जो कि है यह जलाया गया था। ठीक है, याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। द नेक्स्ट, यहाँ पे इस क्वेश्चन में आंसर करेंगे सभी, क्या आपका आंसर यहाँ पे बनेगा बताएंगे आप लोग सभी के सभी। 20 सेकंड का समय आपके पास रहेगा क्वेश्चन में आंसर करने का। चलिए आंसर करके आप लोगों को भी यहाँ पे बताना है क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर बनेगा। चलिए, तो क्वेश्चन है कि हाल ही में इकसठ वर्ष की आयु में अपना चौथा डकार रैली खिताब जीतकर इतिहास किसने यहाँ पर रचा है? तो इनकी बात कर लेते हैं, कौन है? यह है यहाँ पर कार्लोस सेंज, जो कि 61 इयर्स की आयु के हो चुके हैं और इन्होंने अपना तीन पहले जीत जीत चुके हैं। इस बार इन्होंने अपना फोर्थ नंबर का डकार रैली का खिताब यहाँ पर जीता है। ये ना एक रेस ही है, जैसे कि रेस का आयोजन होता है ना, जैसे फॉर्मूला वन की रेस का आयोजन होता है, उन्हें फॉर्मूला वन का नाम दिया गया है, इसी तरह से इन्हें डकार रैली का नाम दिया हुआ है। आगे आते हैं द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर, इसमें आंसर करेंगे सभी, क्या हो जाएगा बताइए। निम्नलिखित में से किस बैंक ने मनी टू इंडिया कनाडा में, कनाडा में इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है कि जो भारतीय वहां पर रहते हैं अगर वह इंडिया में पैसे भेजना चाहते हैं तो वह इस एप्लीकेशन का, मतलब कनाडा से भी अलग अब वह अपनी एप्लीकेशन का यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं। और ये जो एप्लीकेशन है यह आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा यहाँ पर लॉन्च की गई है कि कनाडाई ऐप के अलावा भी अब वह आईसीआईसीआई की मनी टू इंडिया एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बाकी बैंक्स के हेडक्वार्टर का जो कि सेशन है वो देख लीजिएगा, वो मैं आप लोगों के लिए कवर कर चुकी हूँ। तो जो बैंक है एंड उनके हेडक्वार्टर हैं उसके ऊपर सेशन को कर लीजिएगा। ठीक है, ये जो छोटे छोटे से पॉइंट्स होते हैं ना, इनको स्किप मत किया करो, रिवीजन किया करो। भाई जी के अगर एक बार के पढ़ने से याद हो जाए, ठीक है, तो फिर तो बात ही क्या है। एक बार याद नहीं होते ना, बार बार पढ़ना पड़ता है। अब हिस्ट्री है, हिस्ट्री में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन कितनी बार पढ़ते हो उसे, रिवीजन करते हो कि नहीं करते हो, बार बार करते हो। तो जीके का खेल वही है, रिवीजन करते रहना चाहिए। तभी वो कहते हैं ना, पौधे को पानी दोगे तभी वो सींचेगा और तभी वो फल भी देगा और तभी वो फूल फल पत्ते छाया सब देगा। चलिए क्वेश्चन पर आंसर करेंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोगों का आंसर बताइए। चलिए क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पे रहेगा, ये आप लोगों ने आंसर करके बताना है। चलिए बताएंगे सभी क्या हो जाएगा यहाँ पे क्वेश्चन में हमारा आंसर। चलिए देख लेते हैं क्या आपका आंसर यहाँ पर अब बनेगा। 25 सेकंड। भारत के किस राज्य ने भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 की मेजबानी की है? तो यह है हरियाणा राज्य, और हरियाणा राज्य के भी कहाँ पर? फरीदाबाद में, फरीदाबाद में इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्या आंसर रहेगा ये आप लोगों को बताना है। बताइए सभी का क्या आंसर है जो कि आप लोगों का यहाँ पर बनेगा। चलिए क्वेश्चन है कि विंग्स इंडिया अवार्ड्स 2024 में किन दो हवाई अड्डों को वर्ष का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार दिया गया है? तो इसमें याद रखिएगा बेंगलुरु और दिल्ली, बेंगलुरु एंड दिल्ली को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब यहाँ पर दिया गया। ये जो सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब है ये दिया जाता है इनकी सुविधाओं के लिए कि भाई कस्टमर जो कि हैं, मतलब पैसेंजर्स जो कि हैं, उनकी सुविधा कितनी अच्छे तरीके से यहाँ पे रही है, फ्लाइट की टाइमिंग किस तरह से रही है, कितनी सुविधाजनक चीज़ें रही हैं, उनके अकॉर्डिंग यहाँ पर यह अवार्ड दिया जाता है। वर्ल्ड में बात करेंगे तो वर्ल्ड में बेस्ट एयरपोर्ट का जो कि अवार्ड है यह सिंगापुर के एयरपोर्ट को दिया गया है। द नेक्स्ट है बताएंगे कि तमिल उपन्यास जिसका नाम है यहाँ पर conversations with Aurangzeb, conversations with Aurangzeb, इसका जो तमिल में अनुवाद है यह किसके द्वारा किया गया है? आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा बताएंगे, किसके द्वारा किया गया है। टाइमर लगाना आप लोगों का भूल गई तो मैं ऐसे ही आप लोगों को बता देती हूँ क्या हो जाएगा यहाँ पर। तो ये रहेगा आप लोगों का सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। इसमें आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। 15 सेकंड का समय रहेगा आपके पास। चलिए तो जरा इसमें यहाँ पर जरा याद रखिएगा आप लोग क्या हो जाएगा यहाँ पे। सो यह है आंध्र प्रदेश राज्य। द नेक्स्ट है यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन कि भाई बताइएगा आंसर करके क्या हो जाएगा। हरदीप सिंह पुरी द्वारा अल्कोहल से जेट ईंधन बनाने का पहला पायलट प्रोजेक्ट कहाँ शुरू किया गया है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा कि भाई यह कहाँ पर शुरू किया गया है। आंसर कीजिएगा सभी के सभी क्या हो जाएगा। चलिए कहाँ पर शुरू किया गया है ये आप लोगों को आंसर करके बताना है। चलिए आंसर कीजिएगा सभी के सभी 27 30। चलिए क्या हो जाएगा बताइएगा, मुंबई में किया गया है, न्यू दिल्ली में किया गया है या फिर पुणे में किया गया है? सो कहाँ पर किया गया है इसका? चलिए चलिए क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे, बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा, पुणे में किया गया है। ठीक है, क्या हो जाएगा, पुणे में। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करेंगे सभी, क्या हो जाएगा यहाँ पे आप लोगों का आंसर। पंद्रह सेकंड का समय है, थोड़ा सा जल्दी जल्दी करके करते हैं, ठीक है, क्वेश्चंस को। तो क्वेश्चन है कि किस विशिष्ट तिथि को त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय ने उत्तर पूर्वी क्षेत्र अधिनियम 1971 के तहत आधिकारिक तौर पर राज्य का दर्जा प्राप्त किया था? तो याद रखिएगा कि 21 जनवरी 1972 में जो एक्ट है यह 1971 में रहा है और बाकी राज्य के रूप में जो इनकी स्थापना है यह 1972 में यहाँ पर रही है। द नेक्स्ट है, अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करेंगे क्या हो जाएगा। नौ दिवसीय कार्यक्रम जो कि है भारत पर्व, इसके बारे में आप लोगों को बताना है कि भाई कहाँ से यह शुरू किया गया था। चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे बताएंगे आप सभी के सभी आंसर करके, क्या अपना आंसर यहाँ पर जाएगा। चलिए बिल्कुल सही बात है, देख लेते हैं यहाँ पर। चलिए 20 सेकंड का समय कर लेते हैं यहाँ पर पूरा। चलिए तो क्या हो जाएगा भाई, कहाँ से शुरू किया गया था? 23 जनवरी से लेकर के 31, नौ दिवसीय कार्यक्रम जो कि है यह 23 जनवरी से लेकर के 31 जनवरी तक यहाँ पर रहेगा 2024 का कार्यक्रम। और क्या रहेगा कि रेड फोर्ट से कहाँ पर इसका आयोजन किया जा रहा है, लाल किले में। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइए। जापान जो कि है यह चंद्रमा पर लैंडिंग करने वाला फिफ्थ नंबर का देश यहाँ पर बन गया है। अभी तक चंद्रमा पर लैंडिंग करने वाले रशिया है, ठीक है, अमेरिका है, क्या हो जाएगा यहाँ पे अमेरिका है और क्या हो जाएगा अमेरिका है, अमेरिका के साथ में ही यहाँ पर कौन सा है, चाइना है, और फोर्थ नंबर पर है हमारा देश यानी कि इंडिया, और फिफ्थ नंबर का देश बन गया है कौन, जापान। ठीक है, क्या हो जाएगा जापान, जिसका जो क्या नाम है इसका लैंडिंग करने वाला जो इनका आ, ये मून मिशन है इसका नाम है स्लिम। ठीक है, क्या हो जाएगा स्लिम जो कि है यह इसका नाम है। आगे आ जाते हैं द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में, इसमें आप लोग आंसर करेंगे, क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर बनेगा। चलिए क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी के सभी भाई, क्या आप लोगों का आंसर जो कि है यहाँ पर यह जाएगा।
चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे, बिल्कुल देखते हैं जरा। क्वेश्चन है कि मानसिंह ने एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जीती है। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो याद रखिएगा कि यह हांगकांग में आयोजित की गई थी, जो कि इन्होंने चीन के जो धावक हैं, एथलीट हैं, उनको हरा करके इस प्रतियोगिता को जीत लिया है और दूसरे भारतीय बन गए हैं इस प्रतियोगिता को जीतने वाले। द नेक्स्ट है कि भारत जाम्बिक में तांबे भारत जाम्बिक में तांबे के खनन के लिए उद्योग प्रतिनिधि मंडल भेजेगा। तांबे के उत्पादन में के मामले में 2022 तक जाम्बिया की वैश्विक रैंकिंग जो कि है यह कितनी है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर करेंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्या अपना आंसर यहाँ पे हमारा रहेगा, ये आप लोगों को बताना है। चलिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल जरा देखिएगा यहाँ पर यह है आठवें नंबर पर। और अगर मैं वर्ल्ड में बात करूं कि भाई वर्ल्ड में कॉपर का सबसे ज़्यादा जो कि प्रोडक्शन है यह कौन करता है, तो कौन करता है, चिले देश करता है। चिले देश जो कि है भाई यह कॉपर के प्रोडक्शन में यहाँ पर सबसे फर्स्ट पर यहाँ पर रहता है। दूसरे पर जो कि है यहाँ पर पेरू देश जो कि है यह दूसरे पर यहाँ पर रहता है, ठीक है। बाकी अगर आप इंडिया की बात करें तो हमारा देश जो कि है यह टॉप टेन के अंदर में आता है कॉपर प्रोडक्शन के मामले में। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करेंगे क्या हो जाएगा सभी। चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन में कि भाई क्या आप लोगों का आंसर जो कि है यहाँ पर हमारा बनेगा। चलिए क्या आप लोगों का आंसर जो कि है यहाँ पर बनेगा। चलिए सो क्वेश्चन है यहाँ पर कि विलुप्त होने के कगार पर पहुंची जो कि एक अनोखी भाषा का नाम यहाँ पर आप लोगों को दिया गया है, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पर देखते हैं कि भाई जो कि यहाँ पर अनोखी भाषा है जिसका नाम है मधिका, किस राज्य में मुख्य रूप से बोली जाती है और यह कुन्नूर से यहाँ पर जुड़ी हुई है। तो अगर हम कुन्नूर की बात करेंगे कहाँ पर है, सो भाई यह केरल का डिस्ट्रिक्ट है और केरल से यह भाषा यहाँ पर जुड़ी हुई है, ठीक है। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में कि भाई what is the theme of Jaisalmer desert festival 2024। 2024 में जो कि जैसलमेर फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पर, राजस्थान में किया जाता है इसका आयोजन। तो आपको बताना है कि भाई इसकी जो थीम है यह यहाँ पर क्या रही है, बताइए।
चलिए क्वेश्चन है यहाँ पर, क्वेश्चन हम लोग पढ़ ही चुके हैं, चलिए बात कर लेते हैं क्या हो जाएगा। तो यह है ब्यूटी ऑफ डेजर्ट, क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसकी बात कर लेते हैं। तो इसकी जो कि थीम रही है यहाँ पर, यह क्या रही है, इसकी थीम रही है यहाँ पर, सॉरी बैक टू डेजर्ट है यहाँ पे, रुकिए रुकिए, बैक टू डेजर्ट यानी कि रेगिस्तान की ओर वापस, क्या हो जाएगा, रेगिस्तान में वापस जो है यह इसकी थीम यहाँ पर रही है, ठीक है। और इसका जो आयोजन है यह अभी शुरू नहीं हुआ है, बल्कि 22 से लेकर के 24 फरवरी में इसका आयोजन किया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन पर आ जाते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे आप लोग आंसर करेंगे, क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पे बनेगा। चलिए खंजर एक्सरसाइज की बात की गई है, खंजर एक्सरसाइज किस किस के बीच में होती है भाई, यह है किर्गिस्तान एंड भारत के बीच में इस एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है। तो 2024 में इसका जो आयोजन है यह कहाँ पर किया जा रहा है, बताएंगे सभी क्या हो जाएगा। चलिए इस बार इसके इलेवेंथ नंबर के एडिशन का आयोजन किया जा रहा है, जो कि कहाँ पर, कहाँ पर हिमाचल प्रदेश के यहाँ पे बकलोहों में, ये हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश के बकलोहों में इसका आयोजन किया जा रहा है, यानी कि सेकंड ऑप्शन आप लोगों का सही आंसर यहाँ पर जाएगा। देन नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि भाई भारत किस देश के साथ संयुक्त विशेष बल अभ्यास जिसका नाम है साइक्लोन, इसका आयोजन, आयोजन करता है। इसका जो आयोजन है यह डेजर्ट वाले एरिया में अपनी पकड़ को और भी मजबूत बनाने के लिए, मतलब कुछ ऐसे वॉर की स्थिति बनती है तो यह डेजर्ट वाले इलाके में किस तरह से दुश्मनों का सामना कर सकती हैं और अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, इसके लिए किया गया था, जो कि इजिप्ट देश के साथ में भारत ने इस एक्सरसाइज का आयोजन यहाँ पर किया था। देन नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, इसमें आप सभी को आंसर करके बताना है क्या यहाँ पे आपका आंसर बनेगा। चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन है कि किस क्रिकेटर को बीसीसीआई पुरस्कारों में वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर के खिताब से सम्मानित किया जाएगा? तो यह है शुभमन गिल। क्या हो जाएगा, यह कौन है भाई, यह शुभमन गिल है। इसके साथ ही आईसीसी के द्वारा जो कि ओडीआई रैंकिंग यहाँ पर जारी की गई थी, तो इसमें शुभमन गिल जो कि है यह अपने करियर में पहली बार इस रैंकिंग में फर्स्ट नंबर पर भी यहाँ पर रहे हैं। बाकी अपनी बल्लेबाजी के लिए शुभमन गिल जो कि है यह जाने जाते हैं। द नेक्स्ट है आपका अगला क्वेश्चन बताएंगे, हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक देश है जिसका नाम है यहाँ पे काबो वर्डे, पूरा नाम है रिपब्लिक ऑफ काबो वर्डे, ठीक है, इसे मलेरिया मुक्त देश के रूप में प्रमाणित किया है। सो मलेरिया का जो कि कारण है होने का, यह क्या है बताइए।
चलिए इसमें याद रखिएगा कि यह मादा मच्छर के काटने से यहाँ पर होता है। मच्छरों के कंपेयर में मादा महिलाएं जो है ज़्यादा खतरनाक होती हैं। तो मलेरिया जो कि है यह मादा मच्छर जिसका नाम है एनाफिलिस, इसके काटने से यहाँ पर होता है। और इसकी अगर बात कर लेते हैं तो इसका जो मुख्य कारण है वह है प्रोटोजोआ। ठीक है, क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन जो कि है यहाँ पे हमारा सही आंसर अपना जाएगा। द नेक्स्ट है कि भाई प्रत्येक वर्ष तेईस जनवरी को किसकी जयंती पराक्रम दिवस के रूप में मनाई जाती है, बताइए किसकी जयंती है जो कि भाई पराक्रम दिवस के रूप में यहाँ पर मनाई जाती है। चलिए प्रत्येक वर्ष में तेईस जनवरी की बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा भाई, यह है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। क्या हो जाएगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं जो कि इनकी जयंती है यह यहाँ पर मनाई जाती है पराक्रम दिवस के रूप में। ठीक है, इनका जो जन्म है यह ओडिशा के कटक शहर में यहाँ पर हुआ था। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पे इसमें आप सभी आंसर करके बताएंगे क्या हो जाएगा। यहाँ पे सेशन को भी सभी के सभी लाइक कर दीजिएगा और अपने रिवीजन करने पर फोकस करें। ठीक है, रिवीजन पर करने पर फोकस करें, चीज़ों को सीखने पर ध्यान दिया करो। जरूरी नहीं है आप बातचीत करेंगे है ना तभी आप लोगों का क्लास में मन लगेगा, बल्कि जब आप सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर कंसंट्रेट करते हैं तो ज़्यादा पढ़ाई में मन लगता है। उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से यहाँ पर योगी सरकार के द्वारा जो कि सम्मानित किया गया है, इसमें कौन है, इसमें यहाँ पर ऋतु करिधल श्रीवास्तव और नवीन तिवारी हैं। ठीक है, इन दोनों को सम्मानित किया गया है। चलिए इंपॉर्टेंट है और सीरियसली आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए बताएंगे क्वेश्चन में आंसर करके भी आप सभी का जो आंसर है यह यहाँ पर क्या बनेगा। देखिएगा कि किस भारतीय राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री श्री कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो याद रखिएगा कि यह बिहार राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री यहाँ पर रहे हैं और इनकी इस बार सौवीं जयंती पर, इस बार इनकी सौवीं जयंती पर यहाँ पर इन्हें सम्मानित किया गया है और इन्हें यह मरणोपरांत क्या हो जाएगा, मरणोपरांत जो कि है भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। द नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, यहाँ पे आंसर कीजिएगा सभी क्या हो जाएगा बताएंगे क्वेश्चन में। चलिए क्या हमारा आंसर भाई यहाँ पर अपना जाएगा। चलिए बताएंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा। चलिए तो क्वेश्चन है भाई कि बीसीसीआई द्वारा किन दो व्यक्तियों को colonel C K Naidu lifetime achievement, जो कि क्रिकेट के फील्ड में यहाँ पर, बल्कि सी के नायडू जो कि हैं यह क्रिकेटर के रूप में काफ़ी पॉपुलर यहाँ पर रहे हैं, तो इनके नाम पर यह अवार्ड दिया जाता है लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए। इस बार यह किसको दिया गया है? तो इस बार भाई यह किसको, रवि शास्त्री एंड फारूक इंजीनियर को यहाँ पर दिया गया है। क्या हो जाएगा अपना जो आंसर है ये रहेगा हमारा यहाँ पर थर्ड ऑप्शन। आंसर करेंगे क्या हो जाएगा बताइएगा जरा सभी के सभी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ईयर याद होगा। ये सभी वो क्वेश्चन है, कोई भी नया क्वेश्चन नहीं है जो मैं आप लोगों को करंट अफेयर की क्लास में करा चुकी हूँ कवर, ठीक है। चलिए पंद्रह सेकंड का ही वैसे क्वेश्चन है, सिर्फ ईयर ही बताना है, बाकी और सोचने विचारने वाला है ही नहीं। अगर आपको ईयर याद है तो इजीली आप आंसर कर सकते हैं, नहीं तो फिर नहीं। National girl child day was first initiated in dash, किस वर्ष में यह पहली बार यहाँ पर मनाया गया था? तो दो हज़ार आठ में मनाया गया था। द नेक्स्ट है who named female wushu, wushu sanda player of the year. वर्ष की महिला वुशु सांडा खिलाड़ी का खिताब किसने यहाँ पर जीता है? यह इंटरनेशनल जो कि वुशु फेडरेशन है इसके द्वारा नाम यहाँ पर नामित किया जाता है। और इस बार जो कि भारतीय महिला है, क्या नाम है इनका? नाओमेन, क्या हो जाएगा? नाओरेम रोशी बिना इनका नाम है, तो इन्हें यहाँ पर सम्मानित किया गया है। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं यहाँ पे, फिर आंसर कीजिए क्वेश्चन में क्या हो जाएगा आप लोगों का आंसर बताएंगे। बाकी आप सभी के अपने टाइम पर अपनी क्लासेस यहाँ पर रहेंगी, तो आप सभी अपने टाइम पर अपनी क्लासेस को अटेंड कर लीजिएगा, ठीक है, सभी के सभी। चलिए तो क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना ने किन दो देशों के साथ डेजर्ट नाइट अभ्यास आयोजित किया है? तो डेजर्ट नाइट की बात करेंगे तो भारतीय वायुसेना के साथ में फ्रांस और यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात और फ्रांस देश के साथ में डेजर्ट नाइट एक्सरसाइज का आयोजन यहाँ पर किया गया है। अगले क्वेश्चन पर फिर आ जाते हैं हम लोग, आंसर कीजिएगा सभी के सभी क्या हो जाएगा यहाँ पर बताएंगे क्या आपका आंसर जो कि है यहाँ पे हमारा रहेगा। चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे। जी बिल्कुल, देखते हैं जरा जल्दी से क्वेश्चन में आंसर कीजिए। अठारह सेकंड वैसे काफ़ी हैं, चलिए लो बीस सेकंड ही दे दिए पूरे, खुश हो जाओ।
उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस किस तारीख को मनाता है? तो उत्तर प्रदेश का जो कि गठन है यह 24 जनवरी 1950 में यहाँ पर राज्य के रूप में हुआ था। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर 24 जनवरी। इसके साथ ही यदि हम उत्तराखंड राज्य की बात करें तो उत्तराखंड राज्य का जो कि गठन है यहाँ पर उत्तर प्रदेश से, यह 2000 में जाकर के यहाँ पर अलग हुआ था उत्तराखंड, जिसे कि उस समय पर उत्तरकाशी के नाम से यहाँ पर जाना जाता था। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। सभी के सभी यहाँ पर आंसर करेंगे भाई, क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर बनेगा? चलिए बताइएगा सभी, क्या आप लोगों का जो कि आंसर है वह यहाँ पे हमारा बनेगा। चलिए क्वेश्चन है कि भाई संस्थागत श्रेणी में किस इस, किस संस्थान को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 प्राप्त हुआ है? तो क्या हो जाएगा भाई 2024 जो कि यहाँ पर प्राप्त हुआ है, क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो याद रखिएगा 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश को दिया गया है, है ना। ये जो पुरस्कार है यह दिया जाता है आपदा प्रबंधन में। आपदा प्रबंधन है यहाँ पर, यानी कि कोई भी यहाँ पर कुछ डिजास्टर जो कि है यहाँ पर बनता है तो उसके मैनेजमेंट के लिए जो कि यहाँ पर काम कर रहे हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं, उसके लिए दिया जाता है। द नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या हो जाएगा बताएंगे। चलिए चलिए क्वेश्चन है कि किस देश ने बच्चों के लिए मलेरिया के खिलाफ दुनिया का पहला नियमित टीकाकरण कार्यक्रम को यहाँ पर शुरू किया है? तो याद रखिएगा कि यह कैमरून देश है जो कि पहली डोज के चलते दो लाख पचास हजार बच्चों को यहाँ पर टीकाकरण देंगे और अगले आने वाले दो सालों में यह अपने यहाँ के सभी बच्चों का टीकाकरण करेंगे ताकि मलेरिया से फ्री यह अपने देश को यहाँ पर बना सके। द नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन यहाँ पे आंसर करेंगे सभी, इसमें क्या हो जाएगा बताइए। चलिए क्या हमारा आंसर जो कि है भाई यह यहाँ पर बनेगा। चलिए ये तो अभी क्वेश्चन मैंने कराया था तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को यहाँ पर याद होगा। क्वेश्चन है कि विश्व की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी किस भारतीय राज्य में स्थापित की जाएगी? तो सिमलीपाल टाइगर रिजर्व के पास ही यहाँ से यहाँ पर स्थापित किया जाएगा, जो कि विश्व की वर्ल्ड की सबसे पहली है। और क्या हो जाएगा, यह ओडिशा राज्य में यहाँ पर किया जाएगा। द नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन कि हाल ही में तुर्की ने नाटो में शामिल होने के लिए स्वीडन की बोली का समर्थन किया है। तो नाटो का जो कि मुख्यालय है यह कहाँ पर है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन 1949 में इसका गठन हुआ है।
और अभी 31 कंट्रीज इसका सदस्य है, जिसमें कि थर्टी फर्स्ट की बात करेंगे तो यह है फिनलैंड देश, अभी हाल ही में जो कि इसका सदस्य यहाँ पर बना था। इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो बेल्जियम की जो कि कैपिटल है ना ब्रुसेल्स, वहां पर इसका हेडक्वार्टर है। आगे आते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर आंसर करेंगे सभी क्या हो जाएगा कि भाई national voters day is observed to mark, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? यह यह मनाया जाता है 25 जनवरी को। क्या हो जाएगा? 25 जनवरी को मनाया जाता है। और 25 जनवरी को ही नेशनल टूरिज्म डे भी मनाया जाता है। National tourism national tourism day भी यहाँ पर भाई मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। और इसमें अगर हम बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा आप लोगों का foundation day of election commission of India. इसी दिन यानी कि 25 जनवरी 1950 का ही समय था जब भारत के इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का गठन किया गया था। प्रेजेंट टाइम में इसके जो अध्यक्ष हैं वह है राजीव कुमार हैं, ठीक है। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में, यहाँ पे आंसर करेंगे सभी क्या हो जाएगा, बताएंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा। चलिए आंसर कीजिएगा क्वेश्चन में, क्या आप लोगों के आंसर यहाँ पर बनेगा। चलिए, और बाकी भाई डेली अपनी जो क्लास है सुबह सात बजे यहाँ पर करंट अफेयर की रहती है, सुबह सात बजे। तो आप सभी सुबह सात बजे करंट अफेयर की क्लास से यहाँ पर जुड़ जाया किया कीजिए, ठीक है। बाकी जो क्लास की टाइमिंग है यह है ग्यारह बजे भी है और सिक्स पी एम भी अपनी क्लास यहाँ पर रहती है। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं। ICC T twenty player of the year के रूप में किसे नामित किया गया है? तो सूर्य कुमार यादव को। इस बार इन्हें 2023 के लिए भी नामित किया गया है और इन्हें लास्ट ईयर 2022 के लिए भी नामित किया गया था। इस बार ये दूसरी बार है जब इन्हें यहाँ पर आईसीसी के द्वारा T twenty player of the year के लिए नामित किया गया है। याद रखिएगा सेकंड टाइम, लास्ट ईयर भी इनको किया गया था और इस बार भी किया गया है। खिलाड़ी सभी बहुत बेहतरीन हैं, सभी चौके छक्के लगाने के मामले में जाने जाते हैं। सूर्य कुमार यादव ये एक रन में विश्वास नहीं रखते हैं, बल्कि यह फोर की सिक्स रन बनाने में ही विश्वास रखते हैं। बट इस बार का जो कि ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ था <laughs> उसमें सब फेल हो गए थे, वो भी फाइनल में सब फेल हो गए थे। बाकी जितने मैच उन्होंने खेले थे टेन आउट ऑफ टेन वो सब जीत गए थे, लेकिन जब वो फाइनल मैच हुआ ना उसी टाइम पर सब के जो टैलेंट है वो रखा कर रखा रह गया। चलिए आगे आ जाते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में क्या हो जाएगा यहाँ पे बताइएगा, क्या आपका आंसर यहाँ पर बनेगा। चलिए क्वेश्चन में क्या हो जाएगा हमारा आंसर यहाँ पे, स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है भाई कि हाल ही में सीनियर यूरो क्यू स्कूल जीतने वाले, ये जो प्रतियोगिता है यह है गोल्फ की प्रतियोगिता का आयोजन यहाँ पर रहा है और लीजेंड्स टूर के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय यहाँ पर कौन बने हैं? तो इसमें याद रखिएगा कि यह ज्योति रंधावा है, ठीक है। हो सकता है आपसे एग्जाम में कुछ पूछ लिया जाए इस तरह का क्वेश्चन कि ज्योति रंधावा किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं, क्योंकि भाई सबसे पहले भारतीय पुरुष बने हैं जिन्होंने कि सीनियर यूरो क्यू स्कूल प्रतियोगिता को यहाँ पर जीता है, गोल्फ की प्रतियोगिता है। तो हो सकता है पूछ लिया जाए किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं, सो गोल्फ से, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। द नेक्स्ट भाई आंसर करेंगे यहाँ पर, इसमें भी क्या आपका क्वेश्चन का आंसर रहेगा। और एग्जाम्स में स्पोर्ट के ऊपर क्वेश्चंस बनते ही हैं आप लोगों के, ठीक है। चलिए बच्चों आंसर करेंगे क्वेश्चन में, क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पर हमारा बनेगा। चलिए तो क्वेश्चन है यहाँ पर कि भाई यूटीटी फीडर कॉर्प्स क्रिस्टी 2024 में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय खिताब सुरक्षित करने के लिए श्रीजा अंकुला ने फाइनल में किसे हराया? तो इसकी बात कर लेते हैं, टेबल टेनिस की यह प्रतियोगिता है और इसमें इन्होंने लिली झांग को हरा करके, है ना, ये खिताब अपने नाम किया है। चलिए अच्छा ये लास्ट ही क्वेश्चन है, ओके। सो भाई ये जो है हमारी क्लास में आज अपने सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि डेली अपनी जो क्लास है ये करंट अफेयर वाली सुबह सात बजे आपकी शुरू हो जाती है, ठीक है, सुबह सात बजे शुरू हो जाती है। बाकी आप सभी ग्यारह बजे की क्लास में अभी मैंने आप लोगों के लिए स्टैटिक जीके की सीरीज को यहाँ पर शुरू किया हुआ है जो कि करंट बेस्ड ही है, ठीक है, करंट अफेयर बेस्ड यहाँ पर है। अपॉइंटमेंट हो गया, कुछ फेमस प्लेस हो गया, है ना, कुछ टाइगर रिजर्व जो न्यूज़ में यहाँ पर रहे हैं, सबमिट रही हैं, ठीक है। इसके साथ ही जो है यहाँ पर एक्सरसाइज है, है ना, वो सभी के सभी हम लोग इसमें कवर करेंगे। बाकी आप सभी सिक्स पी एम की क्लास को भी यहाँ पर ज्वाइन कर लिया क्या कीजिए, जिसमें कि हम लोग जीके और जीए के सेशन को यहाँ पर कवर करते हैं। तो ये तीन टाइम है जो कि आप लोग मुझे यहाँ पर क्लास में ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी देखो करंट अफेयर जो है सभी एग्जाम्स के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो करंट अफेयर की क्लास तो आप सभी ज्वाइन किया ही किया करो, ठीक है। बाकी रेगुलर सेशन की जो पीडीएफ है इसके लिए आप लोग यहाँ पर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसमें कि मैं आप लोगों के लिए क्लास के लिंक के साथ में यहाँ पर पीडीएफ भी शेयर कर देती हूँ। पीडीएफ भी आप लोगों को लाइव क्लासेस की मिल जाती है, जो भी, भी अपनी यहाँ पे लाइव क्लास रहती है।
तो यहाँ पे इस टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएंगी, ठीक है। काफ़ी सारी पीडीएफ्स मैंने दी हुई हैं क्लासेस की, क्वेश्चंस प्रैक्टिस की, तो आप लोग इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके साथ ही अभी हम यहाँ पर बात करें तो अभी आप लोगों के लिए Subscription का ऑफर जो कि है यहाँ पर चल रहा है, तो आप सभी यहाँ पर मेरे कोड को यूज़ करते हुए मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ में अपने Subscription के ऑफर को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें देखिएगा कि ऑल इंडिया रैंकर बैच आप लोगों का SSC CGL के लिए चल रहा है, लक्ष्य बैच आप लोगों का SSC CHSL के लिए यहाँ पर चल रहा है। आप लोग SSC मैथमेटिक्स की बुक ले सकते हैं रैमो सर की, जिसमें कि 5000 से भी ज़्यादा आप लोगों के बाइलिंगुअल यहाँ पर क्वेश्चंस हैं। साथ ही आप लोग यहाँ पर मेरे कोड को यूज़ करते हुए जो कि है SOTY, ये मेरे नाम के साथ का कोड है, यानी कि Sonam Tyagi, इस कोड को यूज़ करते हुए मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ में आप लोग अपने Subscription को ले सकते हैं, जिसमें कि आप लोगों को आइकॉनिक में फिजिकल नोट्स भी मिलते हैं, बाकी सभी चीज़ें प्लस वाली आप लोगों को आइकॉनिक में यहाँ पर मिल जाती हैं। तो आप सभी अनअकैडमी की वेबसाइट पर जाकर के यहाँ पर अपने अपकमिंग बैचेस को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल चलिए इस session को हम लोग यहाँ तक ही रखते हैं, मिलते हैं अब अपनी जल्दी ही लाइव क्लास में, और बाकी और भी आपके session है उन सभी क्लासेस को भी आप लोग यहाँ पर अटेंड कर लीजिएगा, जैसे कि 11 बजे है और शाम को 6 बजे है। session को लाइक ज़रूर करें, ठीक है, और अपनी प्रैक्टिस को बनाए रखिए। So thank you students and जय हिंद, जय भारत।